तो अच्छी होती है बुरी थोड़ी है जितने भी साइंटिस्ट हुए है पास्ट में वो आपसे ज़्यादा सोचते थे या आपसे कम सोचते थे ज़्यादा ही सोचते थे मैं आपको क्या लगता हूँ मैं यहां बैठा हूँ मैं आपसे ज़्यादा सोचता हूँ कम तो नहीं सोचता हूँ आप कोई भी टॉपिक दे दो देगो मेरे पास तो त्यार बैठा रहता ह तो, हर topic के ओपर मेरे पास कुछना-कुछ है बोलने के लिए, the point is, कि ज़्यादा सोचना problem नहीं है, सोचना problem नहीं है, क्योंकि अगर आप सोचना ही बंद कर दो के तो, आपमे और जानवरों में क्या फर्ख है, हमें और जानवरों में क्या फर्ख है, सोचने कई तो है हम सोच सकते हैं सोच करके अपने आपको जानवरों से बचा सकते है विचारे जानवर सोच करके अपने आपको हमसे बचा नहीं सकते है उनके पास कोई प्लान नहीं है कि इंसान से कैसे बचे तो सोचना प्राब्लम नहीं है गलत सोचना problem है wrong thinking right thinking is not a problem उससे तो आप solutions निकाल लोगे न अपनी life के तो wrong thinking क्या है what is wrong thinking wrong thinking का ground क्या है wrong thinking, right thinking जो मैं कह रहा हूँ कैसे decide करें कि क्या wrong है क्या right है हो सकता है आपको wrong लग रही हो मेरे लिए right हो मुझे right लग रही है आपको wrong हो पकड में आ रही है बात right thinking मतलब clear thinking सीधी thinking सीधी साधी जैसे बोलते है wrong thinking मतलब टेड़ी बेड़ी जहां पर हम खुदी फसे पड़े है तो right thinking मतलब क्या wrong thinking मतलब क्या पता हो जी बिलीफ पे बेश्ट है वो wrong thinking है और जो reality में बेश्ट है बिल्कुत से ही लेस्ट गिव बिग हांड पर है ये क्या हूटिं करी भाजी आपने आपने आज आई मेरे को थोड़ी हलकी फुलकी सी तो भागणा भी पादो अको यार आँ ना भाजी ये बात clear होई ये बोली है जो भी आपके beliefs के ओपर based है वो wrong thinking है और जो reality के ओपर based है वो right thinking है beliefs हमारे किसके ओपर based है illusion के ओपर based है और जो reality है वहापर किसी belief की जरुवत नहीं है डू यू हाँ टू believe के मैं यहाँ पर हूँ या नहीं हूँ अभी च्यों believe करो विश्वास करो के मैं यहाँ पर हूँ मेरी बात का विश्वास क्यों नहीं कर रहे है आप लो किसी को भी doubt है के मैं यहाँ पर हूँ या नहीं हूँ तो reality में belief की कोई जगे नहीं है belief कहां पर चाहिए जो reality में कहीं नहीं है आपके आस पास में मजब को कुछ भी बोल दिया गया है और आपने मान लिया है और उसके बेस पर कुछ भी सोच रहे हो कभी अपने अंदर जाग करके देखो जो भी आप सोचते हो वो beliefs के बेस पर सोचते हो या reality के बेस पर सोचते हो 99% जो भी कुछ सोच रहे हो सब belief के पेस को बगवान है या नहीं है एक मिनट बदे है या नहीं है ये belief है रियालिटी है अच्छा reality है वा जी वा आपने सीधा ही statement दे दी कि बगवान नहीं है अच्छा मैं कहता हूँ है करो challenge कैसे करोगे और जो कह रहे है है। वो भीलीव है, रियालीटी है? भीलीव है. क्योंकि मैं कहा हरा हो, कि नहीं है? करो प्रूफ. है आपके पास कोई फोनोटो है? दिखाओ, प्रूफ करो, कैसे प्रूफ करोगे? तो रियालीटी के बेस पर अगर हम सोचें, तो मारा mind clear हो जाता है चीज़ों को हम देख सकते हैं समझ सकते हैं confusions नहीं होते हैं ऐसे mind में ऐसे mind में अंदर conflicts नहीं होते हैं beliefs के base पर conflicts होते हैं तो कि believe आप कैसे करते हो आप एक किताब के base पर believe कर रहे हो या आपके parents ने कुछ आपको कहा उसके base पर आप believe कर रहे हो दूसरा कोई बंदा आजाएगा जिसने किसी और religion की किसी और किताब में कुछ परा है तो वहाँ पर लडाई जगड़ा हो जाएगा conflict हो जाएगा तो जब बाहर conflict होगा तो अंदर भी conflict होगा conflict वाले mind को ही problematic mind बोलते हैं जिस mind में कोई conflict ही ना हो conflict की गुणजाईश ही ना हो उसको clear mind बोलते हैं तो clear mind कैसे होता है जो भी बोलना है जो भी सोचना है reality के base पर तो reality क्या है भगवान है या नहीं है क्या बोलना है reality क्या है पता नहीं बिल्कुत सही पता नहीं I don't know अब ही आपके लिए यह reality है लेकिन किसी दिन भगवान आपके experience में उतर आए तब बोल सकते है yes I know तब आपको बोलना भी नहीं पड़ेगा आपकी आँखों में दिख जाएगा कि भगवान आपके आसपास में है आपके अंदर है या नहीं है आप बिलीव कर रहे हो कि भगवान आमारे अंदर है क्योंकि वहाँ लिखा हुआ है या आपको पता है कि भगवान मेरे अंदर है तो belief और reality में फर्क को हमको समझना है तो यह जो overthinking जो problem है जो I'm 100% sure आप सबकी है सुबह brain activate हो जाता है रात तक जब तक सोने की कोशिश कर रहे होते है वो activated रहता है कुछ भी thoughts आ रहे होते हैं माईन में जिसे कोई भूत की picture देखी या आपके भाई ने आपको कोई भूत परेत की कहानिया सुनाई अब रात को नीन नहीं आ रहे है क्यों नहीं आ रहे है क्यों डर लग रहा है भूत परेत दिमाग में घूम रहे है तो क्या ये आपके beliefs हैं जिसके बेस पर आप सोच रहे हैं या reality है beliefs है तो अब ये thinking खत्म कैसे होगी कैसे होगी बताओ सिर्फ ये समाजने से होगी कि ये beliefs हैं ये क्यों reality नहीं है illusions है जरो भूत नहीं है मेकप है भूत नहीं है भूत नहीं है मेकप है ध्यान से जा करके देखो वहाँ पर टेलिविजन में आप देखोगे तो आपको समझ आएगा ये तो मेकप है ऐसी भूत तो मैं भी बन सकती हूं उसे बेटर बन सकते हूं इन फाक मुझे तो मेकप की भी जरूरत नहीं है ये आपको जवाब मिल गया है clear जवाब मिल गया है अगर किसे person के लिए अगर हम की हाँ वो ऐसे है वो ऐसे है तो दिमाग में उनकी negative और positive दोनों बहुत आता है तो उसको कैसे करेंगी रोत सच में ऐसे है या ऐसे दिखा रहे है कि हमारे mind में confusion रहती है एक conflict चलता रहता है कि वो जो person हमारे साथ में है वो ऐसे है या वैसे है मतलब अच्छे हैं या बुरे हैं तो वो अच्छे भी हैं और बुरे भी है दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जो सिर्फ अच्छा हो या सिर्फ बुरा हो बुरे से बुरे में भी अच्छा ही होती है अच्छे से अच्छे में भी बुरा ही होती है लेकिन जिस बेस पर आप उनके बारे में अच्छा बुरा सोच रहे हो जरूरी नहीं है वो सच है वो illusion भी तो हो सकता है न तो reality है या illusion है वो कैसे पता लगेगा उनके साथ बैठ करके पता लगेगा चाहे directly उनसे पूछो चाहे indirectly पूछो depending upon your relationship जैसे आज अगर मैं अपनी बात कर तो मेरी और मेरी वाइफ की जो relationship है अगर जरासा भी कुछ मेरी को लगता है तो मैं सीधह जा गर कर उसे पूछ लेता हूँ कि मुझे ऐसा लग रहा है तो वो हसने लग जाती है क्या लग रहा है मुझे थोड़ी actual में पता है कि वो अपने mind में क्या सोच रही है तो मैं क्या करता हूँ जा गर गर उसे बूच लेता हूँ तो पता लग जाता है कि वो मेरा belief था या reality थी तो mind में कभी भी चीजों को पड़ी मत रहने दो यह चीजों पड़ी रहती है न यह सणने लग जाती है time के साथ साथ किसी के लिए आपके दिल में कुछ बुरा है कोई नफरत है यह है निकाल दो न उसको खतम करो बंदे को खतम नहीं है समझे मैंने क्या बोला है यही प्राब्लम है आप कुछ और मैं समझा न खतम करो मतलब उस बात को खतम करो या तो उससे बात करके उस प्राब्लम को सॉल्व करो या फिर अगर बहुत ही ज़्यादा किसी के लिए कोई खुंदग है तो कमरा अपना बंद करो जिस वक्त घर में कोई ना हो चीखो चिलाओ ये करो वो करो कुछ भी दो चार कहाँ से ग्लास ले लो तो दो ऐसे करके बाद में उसको साफ कर दो थोड़ा खुंद भी निकल आएगा तो या रिलाइस हो जाओगे तो अंदर की जो भी भडास है वो निकाल दो मतलब उसको दबा करके मत रखो अपने अंदर किसी के लिए भी अगर आपके मन में किसी भी तरह की कोई बुरी फीलिंग है कोई बुरा थौट है कोई किसी को नुकसान पहुचाने की चाहा है तो समझ जवाब खुश नहीं रह सकते उसका कुश नहीं जाएगा मतलब आपको अपने माइंड को क्लियर करना है पहले हैं समझ लो यह हम बड़ी गलती करते हैं हम क्या कर रहे हैं हम उसको कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं हो सकता है आपके किसी के साथ लड़ाई हो लेकिन वो एंड तक आपसे लड़ता ही रहे मरते दम तक आपसे नराज ही रहे आपने कोई गलती कर दी आप उसे माफी माँग रहे हैं लेगे फिर भी वो आपको माफ नहीं कर रहा है तो आपको अपने माइंड को क्लियर करना है आपको अपने आपको माफ करना है कि I am just a human being, मैंसे कोई गलती हुई और मैंने घुद को माफ कर दिया अब उसने नहीं किया तो वो उसकी प्राब्लम है, वो मरेगा पुर्य जिन्दकी के लिए वो सड़ेगा, अंदरी अंदर इसको सड़ना बोलते है, अंदरी अंदर कोई आपसे जेलेसी कर रहा है तो आपको वहाँ पर उसके माइंड को क्लियर नहीं करना है कि वो आपसे जेलेसी ना करे उसको आप कैसे क्लियर करोगे आपको अपने माइंड को क्लियर करना है कि मेरे अंदर जेलेसी पैदा ना हो कोई अगर अपने आपको आपसे कंपेर कर रहा है तो कोई बात नहीं करने दो, उसकी अपनी समझना है यह बात पकड़ में आ गई है न यह कुछ बेसिक्स है लाइफ के अगर यह हम समझ पाएं न और इस तरह से चल पाएं अल्टिमेट गोल क्या है यहां से if you really want एक है आपने सिर्फ पूछने के लिए पूछा है कि मैं अपनी overthinking को control कैसे करूँ क्योंकि यह कोई छोटा सवाल नहीं है if you really mean it क्योंकि इससे बड़ी कोई चीज है नहीं लाइफ में इसकी value क्या है आपके जो अंदर की दुनिया है वो बलकुल clear हो जाए इसी को तो खुशी कहते हैं और खुशी क्या है बार चिल्डर पिलर मिल जाएगी वो उससे खुश हो गया समझे करो और फिर देखो अंदर क्या होता है तो देर देरे समझ आएगा अपके माइंड की कंडिशन क्या होती आप compare थोड़ी कर रहे हो आप तो सीख रहे हो इस लर्णिंग comparison आप अपने आपको मेरे से compare कर रहे हो यह मेरे से कुछ सीख रहे हो अगर compare करो गए तो अपनी धजियां उड़ा लो समझ गए कि यह बंदा कहा है मैं कहा हूं यह सीख रहे हो तो तो चाहिए इस से सीखो चाहिए गली में किसी बिखारी से सीखो उसमें comparison की क्या जरूते है करने तो अभी मैंने क्या कहा यहां पर यह बात समझ आई कि आपको अपने माइंड को ठीक रखना है अपने पेरेंट्स के माइंड को नहीं आपके पेरेंट्स अपने माइंड को ठीक रखना चाहते हैं यह नहीं चाहते यह उनकी problem है मैंने इतनी सारी बाते आप लोगों से करी लेकिन इन बातों की importance और इसकी depth आप देख पाते हो या नहीं देख पाते हो या आपकी problem है मेरी नहीं है मेरा जो काम था मैंने sincerely कर दिया है आगे आपका काम है आपका काम हो